कंपटीशन इतना ज्यादा तगड़ा है UP POLICE CONSTABLE 2024 की परीक्षा में साठ हजार से ज्यादा पोस्ट हैं, तो क्या हुआ, 50 लाख से ज्यादा लोगों ने फॉर्म भरे हुए हैं। बहुत तगड़ा कंपटीशन है। इस तगड़े कंपटीशन में अगर आपको रिटन वाला एग्जाम निकालना है तो सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल सिलेबस पे अटैक करें। ऑफिशियल सिलेबस में जो पॉइंट्स दिए हुए हैं, चाहे जीके के हों चाहे हिंदी के हों, ये दोनों पे जितने सिलेबस के पॉइंट्स हैं उनको पढ़ना जरूरी है। जितना भी उस पॉइंट्स में लिखा हुआ है लगातार सिर्फ उतना ही पढ़ें जितना सिलेबस के, नए सिलेबस के जो अकॉर्डिंग है, प्लस लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न के अकॉर्डिंग है। ठीक है, अब देखिए ADMIT CARD इसका आ सकता है करीबन 10 दिन पहले, 23 अगस्त को एग्जाम है, 13 या 14 तारीख को आ सकता है। CUTOFF कितना जा सकता है वो समझिए। CUTOFF इस बार मिनिमम से मिनिमम जो है, अगर आप देखें मेल का, मेरे हिसाब से 215 तो मिनिमम जनरल कैटेगरी के लिए इतना कम से कम जाना चाहिए, फीमेल के लिए 205। कंपटीशन बहुत तगड़ा है, हल्का सा भी जो है ये भूल ना करें कि कंपटीशन को जो है लाइट लेने की, अदरवाइज फिर बाद में ये होता है कि भाई अब पछताए होत का चुड़िया चिक गई खेत। यही टाइम है, ये हाई टाइम है, सिर्फ और सिर्फ Exam Oriented तैयारी करें। जितना ऑफिशियल सिलेबस को लिखा हुआ है, जितना ऑफिशियल सिलेबस में पॉइंट्स लिखे हुए हैं, प्लस लेटेस्ट ट्रेंड पैटर्न के हिसाब से जितना जरूरी है UP POLICE CONSTABLE एग्जाम के निकालने के लिए। अभी जैसे एक बार Paper होकर लीक हो गया, इस बार पॉसिबिलिटी कि शायद उससे भी TOUGH Paper आ सकता है। तो सिर्फ इसी पैटर्न पे, इसी ट्रेंड पे रहना है। अब देखिए रीजनिंग और एप्टीट्यूड तो प्रैक्टिस वाले सब्जेक्ट हैं, ठीक है, लेकिन जीके और हिंदी की आपकी कंप्लीट तैयारी को और ज्यादा जो है एक धार देने के लिए हम डेली आपके लिए फ्री क्विज चालू कर रहे हैं आज ही से। ये है Telegram channel UP police by study for civil services, इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अभी जैसे ही आपको ये वीडियो मिलेगा तुरंत उसके बाद तुरंत ज्वाइन करिए, तुरंत यहां पे क्विज चालू हो रही है डेली, पूरा ऑफिशियल सिलेबस को निचोड़ के यहां पे जीके और हिंदी के 20-20 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराएंगे, 15 दिन की प्रैक्टिस होगी, 600 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराएंगे, बिल्कुल फ्री है, सभी लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं तुरंत। और लास्ट में एक हमने जो है, अ, रिवीजन का क्रैश कोर्स निकाला है, जो आप हमारे ऐप से ले सकते हैं। Gyan sir education नाम का ऐप है, सिर्फ 100 रुपए का कोर्स है, उसमें सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल जो नया वाला सिलेबस है उसका पूरा निचोड़ है, उसकी पीडीएफ भी दी हुई है, रिकॉर्डेड वीडियो दिए हुए हैं। जितना एग्जाम में जो है सिलेक्शन के लिए रिटन एग्जाम में मैक्सिमम मार्क्स आने की जरूरी सिर्फ उतना ही दिया है हमने, फालतू चीजें नहीं पढ़ाई है कोई भी, सिर्फ उतना जितना Exam Oriented है। और पूरे सिलेबस को निचोड़ करके यहां पे पूरा सिलेक्शन मटेरियल दिया गया है और उसी के रिकॉर्डेड वीडियोस दिए गए हैं। 100 रुपए का एक कोर्स है, Gyan sir education वाले ऐप में मिल सकता है, ठीक है। test series सिर्फ 50 रुपए की है। test series में भी कोशिश की पूरे सिलेबस के जितने भी पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट उनको निचोड़ के उनके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो, जो है इजी, मॉडरेट, TOUGH एंड सारे जो है इसमें सवाल आपको एक जगह दे दिए गए हैं। जो भी UP POLICE CONSTABLE 2024 के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकते हैं पूरे नए सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो सिर्फ Exam Oriented तैयारी करनी है तो ये वाला आप क्रैश कोर्स या फिर रिवीजन क्रैश कोर्स इसको ले सकते हैं। और test series 10 दी हुई है, बिल्कुल एग्जाम के पैटर्न पे वो आप लगा सकते हैं। 50 रुपए की test series है, 100 रुपए कोर्स है, Coupon code है GYANSIR, ठीक।